वारानसी अत्वा तो बनारस पूरी धुन्या का सबसे प्राची नगर है वारानसी तीन हजार वर्षों से भी अधिक समय से भारती सभ्यता को अपने में संजोई हुए है बढ़ती आधुनिक्ता और व्यवसाई करण के बावजूद बनारस ने अपनी पहचान को सदा से बनाई रखा है गंगा नदी के किनारे बसा यह शहर भारत के सबसे लोगप्रिय प्रेटन्स थलों में से एक है वारानसी को बनारस और काशी भी कहते हैं वारानसी का नाम दो नदियों वरुण और असी को जोड़कर बना है वारानसी, काशी, बनारस इस नगर के सबसे प्रसिध नाम है किन्तो क्या आप चालते हैं कि इस नगर के कई ऐसे नाम भी हैं जो हम नहीं जानते वारानसी को महाशंशान, ब्रह्म रद, रम्य और सुदर्शन के नामों से भी जाना जाता है यह भारत के प्रमुक्तीर स्थानों में से तथा विश्व के प्रसिध धरम स्थानों में सबसे उपर अपना नाम अंकित किये हुए हैं इस धानमित नगर में श्रधालों भारे संख्या में पूरा साल आते रहते हैं बनारस मंदिरों की धर्ती है अकेले बनारस में ही 23,000 से भी ज्यादा हिंदू मंदिर हैं इन मंदिरों में शिव का काशि विश्वनात मंदिर, संकट मोचन हनुमान मंदिर, दुर्गा मंदिर, संकठा मंदिर, भारत माता मंदिर, मा अनपूरुना मंदिर और तुलसी मानस मंदिर प्रमुक हैं यदि आप अध्यात्म मेरूची रखते हैं, तो आपको अपने जीवनकाल में कम से कम एक बार यहां अवर्शे ही आना चाहिए। प्रसित अमेरिकी विद्वाम मार्क ट्वेन ने लिखा था कि बनारस इतिहास से भी पुराना, परंप्रा से भी पुराना, कि वदंती से भी पुराना और जीतना दिखता है उससे दोगुना पुराना है। बनारस शिव और पार्वती की नगरी है। यहां भगवान शिव और माता अनपूर्णा का निवास माना जाता है। उसे निष्टी तूप से मुक्ती मिलती है। इसलिए नजदीक और बहुत दूर-दूर से भी यहां के प्रसिद शमशान घाट मणे करनी का घाट पर शमों को अंतिम संसकार के लिए लाया जाता है। प्रसिद बड़ी करनी का घाट पते दिल लगबग 310 संसकार करता है। बनारस जैन धरम के 23 सिर्थंकर पार्शर नाथ की जनम भूमी भी है। गौतम बुद्ध ने यही परबौधर धरम की नीव ईसा से 528 स्वर्श पूर्व रखी थी। बुद्ध ने अपना पहरा उपदेश सारनाथ में लिया था। सारनाथ बनारस के बिलकुल नजदीक है। गुरु नानक ने 1507 में महाशिवरात्री के दिन वारांसी की यात्रा की थी। यह एक ऐसी यात्रा थी जिसमें स्तिक धरम की स्थापना में एक बड़ी भूमी का निभाई। बनारस में गंगा नदी पर 84 घाट है। इसी कारण यह रगर पूरे संसार में एक मात्र ऐसा नगर है। जिसमें किजी नदी के किनारे इतने सारे घाट हुए। नदी के तड़ पर पत्थर की चोड़ी चोड़ी कई सीडियां बनाई गई है। इन सीडियों को ही घाट कहते हैं। श्रधालू इन सीडियों पर बैठकर पूजा अर्चना करते हैं। यहां के प्रमुख घाट, दशाष्व मेध घाट, पंच गंगा घाट, तूची घाट, मनी करनी का घाट और हरिश्चंत्र घाट इन दोलों घाटों पर म्रदकों का अंतिम संसकार होता है। साथ ही यहां तीर्थ पुरोहित ब्राहमन इत्यादी वन्शावनियों की बड़ी-बड़ी पोथियों को संभाल कर रखते हैं अपने ज्यान की महिमा के कारण बनारस को प्रकाश का नगर अत्वा तो सीटी अफ लाइट भी कहा जाता है बनारस लाको करोणों बर्षों से ज्यान की पीट कहलाता है भारत के कोने कोने से महान विद्वान आते हैं और शास्त्राथ करते हैं आदि शंक्राचारे जी से लेकर राम कृष्ण परम हनस तक सभी बड़े-बड़े धरम पूश यहां पर आ चुके हैं यहां की बनारस हिंदू युनिवर्सिटी वीश्व में हिंदूों को वेद शास्त्र की शिच्छा देने वानी सबसे बड़ युनिवर्स्टियों में से एक हैं बनारस हिंदू युनिवर्सिटी पूरे एशिया की लार्जेस रेजिदेंशियल युनिवर्सिटी है संत गोस्वामी तुलसी दास्जी में शी राम के जीवन पर वारानसी में राम चरित मानस नामक महा काविया लिखा भक्ती आंदोलन में कई अन्य प्रमुख महा पुरुष बनारस में ही पैदा हुए जिन्में कभी और रविदास भी शामिल है यहाँ पर वर्षा के महीनों में मेंड़क की शादी की जाती है इस नगर की महिमा को देखते हुए प्रति वर्ष असांक्य परियटक यहाँ आते हैं और सादा के लिए यही पर बस जाते है बनारस अपनी योग तथा आयूर्वेद चिकिच्चा पधती के लिए प्राची काल से जाना जाता रहा है सारे विश्व को आयूर्वेद और योग चिकिच्चा की देन काश्रे बनारस को प्रापत है बनारस प्रतिवर्ष पांच दिवसिय म्यूजिकल जूपत फेस्टिवल के लिए बहुत ही प्रसिद है यहाँ फेस्टिवल तूसी घाटपत होता है इसी प्रकास गंगा महोत्सव फेस्टिवल नवंबर में होता है यह फेस्टिवल लेखने के लिए देश विदेशने खूब परियटक यहां आते है बनारस न केवल अपनी धार्मिक और सांस्वतिक पिरासद के लिए जाना जाता है इसके अत्रिक बनारस व्यापार का भी बहुत बड़ा टेंडर है बनारस अपनी सिल्क, सोना चालने के अभूशनों तथा अन्य कारीगरी की चीड़ों के लिए पियापार के लिए प्रसिद है बनारस अपनी सिल्क की साड़ियों के लिए बहुत ही मश्यूर है कारीगर को एक सिल्क की साड़ी बनाने में करीच छे महीने का वक्त लग जाता है इनमें सबसे ज़्यादा लोग प्रिय सिल्क, कटन और गंजा, जॉर्जे और शार्टिर सिल्क साड़िया आती है बनारसी सिल्क वैदिक काल से अपना जादू कायम रखे हुए है बनारस के नागरी मुख्य रूप से हिंदू धरम के अनुयाई है मुस्लिम लोग यहां के सबसे बड़े अल्प संख्यक है बनारस की सत्तर प्रतिशत चन संख्या हिंदू की है यहां कुछ, कुछ-कुछ इसाई, जैन, सीख और बोध धरम के अनुयाई भी रहती है बनारस को आप निली इंडिया भी कह सकते है 23,000 हिंदू मंदिरों के साथ साथ बनारस में 12 चर्च, 3 जैन मंदिर, 9 बोधमट, 3 गुर्दवारी और 1388 मुस्लिम धरम स्थर भी है यहां साडियों के बुनाई का काम हुख्य रूप से मुस्लिम लोग ही करते है बनारस में डीजल लोकोमोटिव वर्क्स, भारत हैवी इलेक्टिकल्स लोगों को बहुत बड़ा रोजगार दे रही है इसके इलावा बनारस में दरी, कालीन, पीतल तांबे के बर्तन, लकडी और मित्ती के खिलोने, सोना चांदी के जेवन और म्यूजिकल इंस्टूमेंट्स के मैनुफेक्टरिंग और होल्सेल ट्रेडिंग होती है बनारस के पान, लंगडा आम और खोये से बने मिठाईयां बहुत ही मश्वूर है बनारस में 19 प्राचीन दर्शनिय इमार्ती हैं इनमें से प्रमुख हैं जैसे काशी विश्वनात मंदिर, अशोक स्तंभ, भारत कला भवन, जंतर मंतर, राम नगर फोर्ट, भारत माता मंदिर, संकट मोचन मंदिर, दुर्गा मंदिर, धन मंतरी मंदिर, महात्मा गांधी काशी विद्यापीच